Hello jaihind friends, आज हम HPSSC Staff Nurse का previous year question paper discuss करेंगे, जिसमें हम जीके का पोर्शन कवर करेंगे। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, वह भिक्षु कौन था जिसके साथ चंद्रगुप्त मौर्य ने दक्षिण भारत की यात्रा की थी? अश्वघोष, वसुमित्र, उपगुप्त या भद्रबाहु? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी भद्रबाहु। भद्रबाहु ही चंद्रगुप्त मौर्य के जैन धर्म के गुरु थे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्कन के हिंदू साम्राज्य पर प्रथम मुस्लिम विजय किसकी सेनाओं के द्वारा की गई थी? मोहम्मद गोरी, अलाउद्दीन खिलजी, कुतुबुद्दीन ऐबक या महमूद गजनवी? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number B Alauddin Khilji. Next question है, भारत में अंग्रेजों की राजनीतिक दखलंदाजी किस युद्ध के पश्चात प्रारंभ हुई? बक्सर, प्लासी, वांडीवाश या पानीपत? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी वांडीवाश। अगर दोस्तों बात की जाए वांडीवाश युद्ध की, यह युद्ध अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच 1760 ईस्वी में हुआ था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल शासक अकबर के द्वारा अमृतसर में किसकी किसे स्थान दिया गया था? गुरु अमरदास को, गुरु हरिकृष्ण को, गुरु रामदास को या गुरु तेग बहादुर को? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी गुरु रामदास को। अगर दोस्तों बात की जाए अमृतसर की, इसकी स्थापना 1577 में अमृत सरोवर के नाम से गुरु रामदास ने की थी, जो आगे चलकर अमृतसर के नाम से प्रसिद्ध हुआ। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुपया सिक्का प्रथम बार किसके द्वारा जारी किया गया था? शेरशाह, अलाउद्दीन खिलजी, अकबर या मोहम्मद बिन तुगलक? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number A Sher Shah. Next question है, गांधी इरविन समझौते पर लंदन में कब दस्तखत किए गए थे? 1931, 1941, 1945 या उन्नीस सौ सैंतालीस? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1931 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा का अध्यक्ष राज्यसभा के सदस्यों द्वारा चुना जाता है, राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होता है, संसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा चयनित किया जाता है या ऑप्शन नंबर डी इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी संसद के दोनों सदनों द्वारा चयनित किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समय पर किसी राज्य पर राष्ट्रपति शासन अधिकतम कितने वर्षों के लिए लगाया जा सकता है? एक वर्ष, दो वर्ष, पाँच वर्ष या इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इसमें से कोई नहीं, क्योंकि यह एक समय पर सिर्फ छः महीने के लिए लगाया जाता है। अगर दोस्तों बात की जाए राष्ट्रपति शासन की, यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के अनुसार राष्ट्रपति के द्वारा राज्यपाल की रिपोर्ट के आधार पर अगर कोई राज्य ठीक से काम नहीं कर रहा तो राष्ट्रपति छः महीने तक राष्ट्रपति शासन लगा सकता है और संसद के संसद के दोनों सदनों में अनुमोदन पर इसे तीन वर्ष तक के लिए बढ़ाया जा सकता है छः छः महीने करके। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति, तैनाती और पदोन्नति के संबंध में राज्यपाल किससे विमर्श करते हैं? मुख्यमंत्री से, राष्ट्रपति से, महाधिवक्ता से या ऑप्शन नंबर डी उच्च न्यायालय से। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उच्च न्यायालय से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक में कोई व्यक्तिगत खाता नहीं खोला जा सकता? व्यावसायिक बैंक, कोऑपरेटिव बैंक, अनुसूचित बैंक या आरबीआई। तो इसका करेक्ट आंसर है option number D RBI. Next question है, साख सृजन विधि करता है मुद्रा की खरीद शक्ति पर, समुदाय की वास्तविक संपत्ति पर, वास्तविक राष्ट्रीय आय पर या मुद्रा की आपूर्ति पर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है यह वृद्धि करता है मुद्रा की आपूर्ति पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपसौर और अपसौर पर दूरियों के मध्य की दूरी है 111 किलोमीटर, एक सौ उनचास पॉइंट पाँच किलोमीटर, एक सौ उनसठ किलोमीटर या एक सौ अड़सठ पॉइंट पाँच किलोमीटर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी एक सौ उनचास पॉइंट पाँच किलोमीटर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समय का ज्ञान किसके कारण होता है? पृथ्वी की घूर्णन के कारण, पृथ्वी के परिक्रमण के कारण, चंद्रमा के घूर्णन के कारण या ए और बी दोनों। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए पृथ्वी के घूर्णन के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसूनी हवाएं हैं वर्तावर्त, परिवर्ती हवाएं, अवधिक हवाएं या सदा प्रवाही हवाएं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी अवधिक हवाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारगैसा समुद्र स्थित है उत्तर प्रशांत महासागर में, उत्तर सागर में, उत्तर अटलांटिक महासागर में या दक्षिण अटलांटिक महासागर में।
तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उत्तर अटलांटिक महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रप्रभा वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? यूपी, एमपी, बिहार या उड़ीसा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यूपी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा रोग वंशागत है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number B, colour blindness. Next question है, कौन सा ईंधन न्यूनतम पर्यावरण प्रदूषण करता है? मिट्टी का तेल, हाइड्रोजन, कोयला या डीजल? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number B, hydrogen. Next question है, एक द्रव की बूंद एक गोले का रूप किसके कारण लेती है? तो यह लेती है पृष्ठ तनाव के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोडियम कार्बोनेट को साधारणतः जाना जाता है बेकिंग सोडे के नाम से, वॉशिंग सोडे के नाम से, कास्टिक सोडे के नाम से या कास्टिक पोटाश के नाम से। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, वॉशिंग सोडे के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा जिला सतलुज में, कौन से जिले में सतलुज प्रवाह द्वारा छुआ नहीं जाता? किन्नौर, सिरमौर, शिमला या बिलासपुर? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सिरमौर। अगर बात की जाए किन्नौर की तो सतलुज नदी शिपकी दर्रे से किन्नौर में प्रवेश करती है। और अगर बात की जाए शिमला की, यह भांडाल से शिमला में प्रवेश करती है और कसोल से बिलासपुर में प्रवेश करती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में कौन सी झील सात झीलों का समूह है? गंडासरू झील, रेणुका झील, लामाडल झील या नाको झील? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, लामा झील। यह चंबा जिले में स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर कोई भी गर्म पानी का सोता नहीं है, मंडी में, ऊना में, कुल्लू में या शिमला में? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ऊना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाथपा स्थान हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? शिमला, सोलन, सिरमौर या किन्नौर? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, किन्नौर। यहीं पर नाथपा झाकड़ी जल विद्युत परियोजना भी है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 1806 में गोरखाओं के विरुद्ध युद्ध के दौरान संसार चंद का सेनापति कौन था? गुलाम मोहम्मद, नादिर खान, घमंड चंद या मलखान सिंह? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गुलाम मोहम्मद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 1621 में नाहन के किले और शहर की स्थापना किसने की थी? उदय प्रकाश, बुद्धि प्रकाश, नाहर प्रकाश या कर्म प्रकाश? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number D Karam Prakash. Next question है, उन्नीस सौ बावन में लोकसभा चुनाव में कांगड़ा सीट का प्रतिनिधित्व किसने किया था? टेकचंद, वीसी महाजन, हेमराज या नेकराम? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number C Hemraj. Next question है, जिला चंबा के छतड़ारी में शक्ति देवी मंदिर का निर्माण किसने किया था? दिवाकर वर्मन ने, साहिल वर्मन ने, मेरू वर्मन ने या लक्ष्मण वर्मन ने? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number C Meru Varman ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिमला गेयटी थिएटर का वास्तुकार कौन था? C V Clark, D W Hutchison, H Darwin या ऑप्शन नंबर डी इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इसमें से कोई नहीं, क्योंकि इसका वास्तुकार हेनरी इरविन था, इसने इसकी स्थापना अठारह सौ सतासी में की थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांगड़ा घाटी में किस वर्ष चाय बगान शुरू किया गया? 1850, 1870, 1890 या 1920? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1850 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले के किस गांव में उत्तम गुणवत्ता की ब्रांडी बनाई जाती है? नेसिंग, रिब्बा, कटगांव या मोरांग? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number A Nesing. Next question है, हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष की गई? 1970, 1978, 1985 या 2001? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1970 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में अधिकतर जनसंख्या द्वारा बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? कहलूरी, पंजाबी, पहाड़ी या डोगरी? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी पहाड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर राष्ट्रीय जैविक लेबोरेटरी स्थापित है? नूरपुर, पालमपुर, हमीरपुर या शिमला? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number B Palampur. Next question है, हिमाचल प्रदेश में कुल कितने हवाई अड्डे हैं? एक, दो, तीन या चार? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी तीन। हिमाचल प्रदेश में तीन हवाई अड्डे हैं, जिसमें पहला गग्गल कांगड़ा, दूसरा भुंतर कुल्लू और तीसरा जुब्बलहट्टी सोलन में स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध शब्द चुनिए, कर्तव्य। कर, तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कर्तव्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल में समास है, द्वंद्व, तत्पुरुष, बहुव्रीहि या अव्ययीभाव। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी तत्पुरुष समास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पालक में प्रत्यय है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंदूर का पर्यायवाची है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कुमकुम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर और पोरस ने किस नदी के किनारे युद्ध किया था? रावी नदी के किनारे, सतलुज के किनारे, झेलम के किनारे या चिनाब नदी के किनारे? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी झेलम नदी के किनारे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त काल में अधिकतम संख्या में सिक्के जारी किए गए, सोने के, चांदी के, तांबे के या लोहे के? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए लोहे के। गुप्त शासकों ने ही भारत में सबसे अधिक सोने के सिक्के जारी किए थे और सर्व सबसे शुद्ध सोने के सिक्के कुषाण शासकों ने जारी किए थे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व प्रसिद्ध कोणार्क सूर्य मंदिर किसके द्वारा बनाया गया था? कृष्णदेव राय के द्वारा, अशोक के द्वारा, चंद्रगुप्त के द्वारा या नरसिम्हा देव के द्वारा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी नरसिम्हा देव के द्वारा। अगर बात की जाए कोणार्क मंदिर की, यह यह भारत के उड़ीसा राज्य में स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कन्नौज का युद्ध शेरशाह और किसके मध्य हुआ था? बाबर, हुमायूं, अकबर या औरंगजेब? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी हुमायूं और शेरशाह के बीच। यह युद्ध 1540 में हुआ था, जिसमें हुमायूं की हार हुई थी। उसके बाद उसे दिल्ली की गद्दी छोड़कर भागना पड़ा था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, औरंगजेब के बाद कौन शासक बना था? आजम शाह, कामबख्श, अकबर द्वितीय या मौजम? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी मौजम। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, यह किसने लिखा है? बिस्मिल अजीमाबादी ने, मोहम्मद इकबाल ने, काजी नुसरत इस्लाम ने या फिराक गोरखपुरी ने? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिस्मिल अजीमाबादी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य समाज इसके विरुद्ध थे। ईश्वर का अस्तित्व, कर्मकांड और मूर्ति पूजा, हिंदुत्व या इस्लाम। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कर्मकांड और मूर्ति पूजा के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष शुरू किया गया था? 1920, 1917, 1918 या 1942? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1942 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत कब एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य बना था? 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, 26 नवंबर 1930 को या ऑप्शन नंबर डी इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इसमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? संविधान के प्रति निष्ठा और राष्ट्रीय ध्वज का सम्मान, भाईचारा और सौहार्द बढ़ाना, अखंडता की रक्षा और बनाए रखना, सैन्य और शैक्षिक के अतिरिक्त उपाधियों का उन्मूलन। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सैन्य और शैक्षिक के अतिरिक्त उपाधियों का उन्मूलन यह मौलिक कर्तव्य नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नियंत्रक और महालेखाकार की नियुक्ति कितने समय के लिए की जाती है? छः वर्ष के लिए, पैंसठ वर्ष की आयु तक, पाँच वर्ष के लिए या छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक हो जाने से पहले के लिए। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी पंचायती राज संस्था नहीं है? ग्राम पंचायत, ग्राम सभा, ग्राम सहकारी सोसाइटी या न्याय न्यायिक पंचायत। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ग्राम सहकारी सोसाइटी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंगल की कक्षा में पहुंचने वाला प्रथम एशियाई देश कौन सा था? जापान, भारत, पाकिस्तान या चीन? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number B, Bharat. Next question है, जीएमटी का अर्थ है general meridian time, Greenwich mean time, global mean time या ऑप्शन नंबर डी इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number B, Greenwich mean time. Next question है, पृथ्वी को क्षैतिजीय रूप में घेरने वाली काल्पनिक रेखाएं क्या कहलाती हैं? लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड, आइसोबार या आइसोथर्म। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number A, latitude. Next question है, पहाड़ी क्षेत्रों में सड़कों के विदारण का मुख्य प्राकृतिक कारण क्या है? भूस्खलन, गिरते पेड़, यातायात या सड़क निर्माण। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए भूस्खलन, लैंडस्लाइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी नदी हिमालय के पार से निकलती है? सिंधु, सरस्वती, गंगा या यमुना? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Sindhu. Next question है, भारत के किस राज्य को चावल का कटोरा कहा जाता है? केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number C Andhra Pradesh. Next question है, विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क कहाँ है? मणिपुर, कुआलालंपुर, बिलासपुर या दिसपुर? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मणिपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद स्फीति पद निस्बंध स्फीति का अर्थ ऐसी स्थिति से है जिसमें प्रगति का कीमत में बदलाव से कोई संबंध नहीं है, प्रगति की दर और मूल्य दोनों घट रहे हैं, प्रगति की दर मूल्य वृद्धि की दर से अधिक है, प्रगति की दर मूल्य वृद्धि की दर से कम है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी प्रगति की दर मूल्य वृद्धि की दर से कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैंक दर ब्याज की दर है जिस पर जनता व्यावसायिक बैंकों से पैसा उधार लेती है, जिस दर पर जनता आरबीआई से पैसा उधार लेती है वह दर जिस पर व्यावसायिक बैंक आरबीआई से उधार लेते हैं, या इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी वह दर जिस पर व्यावसायिक बैंक आरबीआई से उधार लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटोजोआ से कौन सा रोग होता है? सामान्य सर्दी, न्यूमोनिया, मलेरिया या कोलेरा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number C malaria. Next question है, डीएनए में होता है प्रोटोज शर्करा, हेक्सोज शर्करा, एथ्रीथोज शर्करा या इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए प्रोटोज शर्करा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी का त्रिक बिंदु क्या है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए दो सौ तिहत्तर पॉइंट सोलह के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाहनों के पीछे से आने वाली वस्तुओं को देखने के लिए डैश का उपयोग किया जाता है। अवतल लेंस का, उत्तल लेंस का, अवतल दर्पण का या उत्तल दर्पण का? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी उत्तल दर्पण का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिटमल प्राप्त होता है बैक्टीरिया से, फंगस से, अलगी से या लाइकेन से?
तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, लाइकेन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत प्रेस को गर्म करने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? तांबे का, टंगस्टन का, नाइक्रोम का या टीन का? तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, नाइक्रोम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अली खान स्माइलोव किस देश के नए प्रधानमंत्री हैं? उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, रूस या सीरिया? तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कजाकिस्तान के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने हाल ही में टू एक सौ साठ एम क्वाइट स्वान बॉम्बर विकसित किया है? इजराइल, चीन, रूस या यूएसए? तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, रूस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोजगार मिशन किस राज्य की नवीन पहल है? यूपी, छत्तीसगढ़, पंजाब या असम? तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, छत्तीसगढ़। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। अंत में मैं दो लाइनें कहना चाहता हूँ। बुलंद है हौसला तो मुट्ठी में हर मुकाम है, बुलंद है हौसला तो मुट्ठी में हर मुकाम है। मुश्किलें और मुसीबतें तो ज़िंदगी में आम हैं। जिंदा हो तो ताकत रखो बाजुओं में तैरने की, जिंदा हो तो ताकत रखो बाजुओं में तैरने की, क्योंकि लहरों के साथ बहना तो लाशों का काम है, क्योंकि लहरों के साथ बहना तो लाशों का काम है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए jaihind.